तो दोस्तों आज जो हम लोग चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं उसमें आज हम लोग सिर्फ anchor के बारे में और mooring के बारे में पढ़ेंगे कि जहाज़ को, शिप को कैसे जेटी से यानी पोर्ट से बांधा जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन कंप्लीट करने से पहले मैं आपको पहले anchor का पार्ट बता देता हूं, क्योंकि अगर ये आप कंप्लीट कर लेते हो तो समझो कि पाँच नंबर से चार नंबर कोई रोक नहीं सकता है आपको लाने से, ठीक है। तो एकदम बढ़िया से समझना है बाबू, एकदम लबर लबर नहीं करके एकदम बढ़िया से समझना है इसको, ठीक है। अगर आप लोग इसको बढ़िया से समझोगे तो समझो कि पाँच नंबर anchor का पार्ट ही पूछता है कि ये कौन सा पार्ट है, ये कौन सा पार्ट है। तो सबसे पहले हम लोग anchor के पार्ट के नाम के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम आपको क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, देखो बाबू, ये जो सबसे ऊपर वाला होता है ना anchor का, तो सबसे पहले समझ लो कि anchor होता है क्या है। देखो बाबू, इसमें मैं थ्योरी भी पढ़ा देता हूँ। तो देखो बाबू, ये जो anchor होता है ना, anchor तीन टाइप का होता है। एक होता है स्टॉक anchor. स्टॉक anchor में क्या होता है ना, इस तरह यहाँ पर एक वो हैंडल की तरह बना होता है। और एक होता है स्टॉकलेस स्टॉकलेस anchor. तो देखो यहाँ पर स्टॉक नहीं है, यहाँ पर स्टॉक क्या है, नहीं है, तो ये स्टॉकलेस anchor है। और उसके बाद होता है केजेट anchor. केजेट anchor का मतलब जानते हो क्या होता है? केजेट anchor का मतलब होता है कि जो छोटा छोटा जहाज होता है ना, वो बंसी की तरह anchor होता है। मान लो एकदम ऐसे anchor होता है, एकदम छोटा छोटा, तो वो होता है केजेट anchor. तो याद रखना बाबू, anchor तीन टाइप का होता है, स्टॉकलेस anchor, स्टॉक anchor और केजेट anchor. तो सबसे ज़्यादा जहाज पर यूज होने वाला anchor यही है, स्टॉकलेस anchor. तो सर्वेयर ये भी पूछ देगा बाबू कि कौन सा anchor जहाज पर यूज होता है, तो स्टॉकलेस anchor. और ये जो anchor होता है ना, समझो ना कि पचास पचास हाथी के वजन के बराबर एगो ये होता है, अकेले मशीन भी फेल हो जाता है इसको उठाने में। तो चलेगा बाबू, हम इसे ध्यान से समझेगा, माथा से उड़ जाए, एकदम ध्यान से समझ लेगा एकरा के, ज़्यादा एकदम चक्कर पकड़ कर बोले तो एकदम माथा से ही उड़ जाए, ठीक बा। तो चलो इसको ध्यान से देखते हैं। जो सबसे वाला बाबू ऊपर वाला होता है ना, इसको बोलते हैं शेकल। क्या बोलते हैं बाबू? शेकल। और ये जो सेकेल होता है ना, वही anchor चैन से जुड़ा होता है। ये बाबू किससे जुड़ा होता है? anchor चैन से। और यहाँ पर जो लिंक होता है ना, जैसे मान लो कि यहाँ पर, अरे बाबू मान लो कि यहाँ पर एक होल है और होल में यहाँ पर ला कर जोड़ेंगे तो इसको जो जोड़ा जाता है ना, उसको बोलते हैं डी लिंक। क्या बोलते हैं बाबू? डी लिंक। याद रख लेना, ये सवाल में भी पूछेगा, ठीक है। थ्योरी समझ लो, बाकी मैं क्वेश्चन करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ये बाबू जो ऊपर वाला छेद है ना, तो इस छेद को बोलते हैं शेकल, होल को, ठीक है। और इसमें जब anchor चैन आकर जुड़ता है तो पूछता है कि anchor चैन जब सेकल से जुड़ता है, anchor चैन जब एक anchor से जुड़ता है तो वो कौन सा लिंक से जुड़ता है, तो वो डी लिंक से जुड़ता है, ठीक है बाबू, डी लिंक से। और जो एंड ऑफ anchor चैन होता है ना, ये जहाज के anchor लॉक में होता है, यानी anchor anchor जो लॉकर होता है ना, वहाँ पर ये सब चैन इकट्ठा होता है, तो वहाँ पर भी एक लिंक बना के रखा जाता है, उसको बोलते हैं बापू बीटर इंड। क्या बोलते हैं बाबू? बीटर इंड। बीटर इंड माने करैला, याद रख लेना बाबू, करैला माने जहर, माने बीटर इंड। सामने वाला लिंक को बाबू बोलते हैं डी लिंक और पीछे वाला माने अंतिम वाला लिंक को बोलते हैं बीटर इंड, ठीक है बाबू, ये समझ गए, ठीक है।
अब हम लोग पार्ट ऑफ Anchor पढ़ रहे हैं बाबू, ठीक है। तो सबसे ऊपर वाला को शैकल बोलते हैं, और जो है एकदम लंबा बा ना बाबू, लंबा, ये लंबा को बाबू क्या बोलते हैं, एकदम स्ट्रेट को इसको बोलते हैं शैंक। क्या बोलते हैं बाबू? शैंक। और देखो बाबू ये जो पोर्शन दिखाई दे रहा है ना, ये पोर्शन और बाबू ये पोर्शन, इसको बोलते हैं पाम, ठीक है, बोलते हैं इसको पाम बोलते हैं। फ्लक बहुत कम आता है, लेकिन याद रख लेना पाम बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है बाबू। ये देख बाबू हथेली की तरह है ना, हम लोग का हथेली ऐसे ही ना होता है बाबू। तो ये बाबू देखो हथेली होता है ना, तो इस हथेली को क्या बोलते हैं बाबू? पाम। कोई लड़का पढ़ेगा पाल्म, पाल्म नहीं होता बाबू, पाम होता है, पाम, ठीक है। उसके देखो यहाँ पर जो होता है ना, एक, एक मटर के दाने के जैसा आकृति होता है, इसमें नहीं देखा है, जैसे मटर का दाना होता है ना, तो यहाँ पर एक हल्का सा छेद होता है, तो इस छेदवा को बोलते हैं पी। क्या बोलते हैं बाबू? पी, यानी मटर के दाना जैसा छेद होता है तो उसको क्या बोलते हैं बाबू? पी। अब देख बाबू, हाय देखो, हाय देखो, हाय देखो, ये गर्दन नियर दिखाई देता है बाबू, गर्दन, गर्दन, गर्दन यानी नेक। तो नेक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बाबू? थ्रोट। देख बाबू है गर्दन नियर, तो ये गर्दनवा के बाबू क्या बोला जाला हमेशा के गर्दन जो बानू बाबू, ये गर्दन को क्या बोलते हैं बाबू? थ्रोट बोलते हैं। पहले ही हम तलक बोलनी है कि ना समझ बोलो तो दिमाग से एकदम उड़ जाए, बाउंस कर जाए, तो करके ध्यान से समझ लो, भोजपुरी में समझ बोलो तो याद रही। इसको बोलते हैं बाबू गर्दन नियर है तो गर्दन, मान आदमी का गर्दन होता है ना, तो गर्दन को क्या बोलते हैं? थ्रोट। तो इसको क्या बोलेंगे बाबू? थ्रोट। देखो बाबू जो सबसे नीचे वाला पोर्शन होता है, सबसे नीचे, तो सबसे नीचे वाला को बोलते हैं क्राउन यानी मुकुट। याद रख लेना मुकुट कहाँ पहना जाता है? सबसे ऊपर, लेकिन Anchor में सबसे नीचे वाला भाग ही क्या होता है? सबसे ऊपर होता है, क्योंकि यही महत्वपूर्ण होता है, सबसे इंपॉर्टेंट नीचे वाला ही भाग होता है, वही जाकर फटाक से अटैच करता है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं बाबू? क्राउन बोलते हैं। सबसे नीचे वाला भाग को क्या बोलते हैं? क्राउन। और बाबू ये ब्लेड क्वेश्चन में नहीं पूछेगा, इसीलिए इसको छाड़ दो। और देखो बाबू क्राउन के जस्ट ऊपर वाला भाग होता है ना, क्राउन के जस्ट ऊपर वाला भाग उसको बोलते हैं आर्म। तो बाबू इसको ऐसे याद रख लेना कि मान लो क्राउन हम लोग कहाँ पहनते हैं? माथा में पहनते हैं, और माथा के जस्ट नीचे बाबू क्या होता है? तो दोनों हाथ होता है। तो देख माथा, तो माथा के जस्ट ऊपर बाबू का होला आर्म यानी हाथ। तो देखो बाबू हमने आपको Anchor के पार्ट के बारे में बता दिया। अब क्या करेंगे हम, जब आपको क्वेश्चन कराएंगे ना, तो देखिए यहाँ पर इस तरह आइकन मार देगा एक और बोलेगा बताओ एक नंबर क्या है, तो फटाक से आप बोलिएगा पाम है। यहाँ पर तीर मार देगा, बोलेगा क्या है, तो बता दीजिएगा थ्रोट है। नीचे तीर मार देगा, बोलेगा क्या है, तो बताइए तो क्राउन है। यहाँ पर तीर मार देगा, बोलेगा क्या है, बताओ तो आर्म है। तो समझो कि बाबू ये इसमें से दस क्वेश्चन कराएगा, माने पाँच चार क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। अब चलो बाबू नेक्स्ट अब हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। तो चलो सबसे पहले इसको कर लेते हैं, उसके बाद हम पढ़ाएंगे उसके बारे में, नहीं तो बाबू माथा से एकदम उड़ जाए, ठीक बा। तो चलो बाबू अब हम लोग पहले सवाल कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। कुछ सवाल है इसको कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो बाबू जो आज हम लोग चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो सब किसके बारे में बाबू हम लोग पढ़ेंगे, तो anchor work and associated gear mooring winch, यानी Anchor चेन के बारे में पढ़ेंगे और mooring winch के बारे में पढ़ेंगे कि वो जहाज को जट्टी से कैसे बांधता है।
नंबर एक क्वेश्चन है, the anchor cable is mark to. बोल रहा है कि Anchor जो केबल होता है यानी Anchor चैन में जो इस तरह इस तरह इस तरह मार्क किया जाता है, Anchor केबल में बाबू क्या होता है ना कि ये तो पहले लाल कलर से मार्क होता है, कहीं कहीं पीला होता है, कहीं सफ़ेद होता है, कुछ कुछ दूरी पर, तो वो क्यों मार्क किया जाता है? तो तुम ही है बाबू समझो ध्यान से, आप ही लोग समझो बाबू कि किसी जगह पर हम लोग मार्क क्यों करते हैं, ताकि उसे हम पहचान सके, उसकी हम गिनती कर सके कि भाई कितना हम इसे कमैनी सन, कितना खर्च करनी सन, कितना दूर चल गई बानी सन। आप देखो ना, एक जैसे मान लो कि रास्ता हुआ तो रास्ता में माइल स्टोन यानी मील का पत्थर लगाया जाता है, लिखा लिखा रहता है दिल्ली 200 किलोमीटर, फिर जाने पर कहीं लिखा रहता है दो दिल्ली 180 किलोमीटर, फिर लिखा रहता है दिल्ली 100 किलोमीटर। तो ये क्यों लगाया जाता है? मापने के लिए ना, कि हमको समझ में आए कि कितना चैन, कितना दिल्ली बाहर दूर है और कितना नज़दीक है। तो उसी तरह जो बाबू Anchor चैन होता है ना, Anchor चैन में भी मार्क इसीलिए बताया जाता है ना कि कितना पानी के अंदर गया और कितना पानी के बाहर है, ठीक है। तो Anchor का यूज क्या होता है बाबू? तो Anchor का यूज होता है ना, Anchor जो होता है ना उसको धड़ाक से ज़मीन में फेंक देते हैं, पानी में फेंक देते हैं, तो पानी में जाकर ज़मीन में वो पकड़ लेता है और जहाज़ को हिलने डुलने नहीं देता, यानी जहाज़ को मूव करने नहीं देता है। तो चलिए हम जानते हैं the anchor cable is mark to. तो मार्क टू क्या करेगा? Recognise to number of shackle coming up to the deck, माने बताएगा कि कितना शैकल डेक के ऊपर है, ठीक है। अब देखो बाबू आइडेंटिफाई द नंबर वन, देखो ये नंबर वन दिखाई दे रहा है, ये होल है, ठीक है। तो याद रख लेना बाबू, अगर ऐसा कहीं तुमको होल दिखाई देना तो उसको बोलते हैं fair lead, fair fair lead. क्या बोलते हैं बाबू? फेयर लीड। क्या बोलते हैं बाबू? Fair lead. और देखो बाबू जो पोर्ट होल होता है ना, पोर्ट होल होता है जानते हो क्या? जैसे हम लोग हम लोग का घर में जो खिड़की होता है तो खिड़की को इंग्लिश मीडियम वाला क्या बोलता है? विंडो। तो उसी तरह जहाज़ में भी जो खिड़की होता है ना, जहाज़ में भी हम लोग के, जहाज़ में हम लोग रहते हैं ना, तो जहाज़ में हम लोग का जो केबिन में, केबिन में हम लोग का जो खिड़की होता है ना रूम में, तो उस खिड़की को क्या बोलते हैं जहाज़ में? पोर्ट होल, ठीक है। तो ये हम लोग का तो आंसर हो जाएगा फेयर लीड। देखो बाबू सेम आ गया ना फोटो, आ गया कि नहीं बाबू? इसलिए ना बोले कि ध्यान से पढ़ लेना, ध्यान से पढ़ लो। चलो बाबू अब तुम ही लोग बताओ कि हम क्या बोलते हैं। देखो नंबर पाँच पूछा है, देखो ये नंबर पाँच, देखो क्या बताया था तुमको हम बाबू, क्या बताया था? ये नंबर पाँच है, ये नंबर पाँच क्या है बाबू? आर्म है। क्या है बाबू? आर्म। तो इसको क्या आंसर हो जाएगा? आर्म। अब चलो बाबू नंबर चार पर चलते हैं। नंबर चार देखो बाबू सबसे ऊपर है, सबसे क्या है? ऊपर है। तो ऊपर वाले को क्या बोलते हैं बाबू? फ्लक। क्या बोलते हैं बाबू? फ्लक।
नंबर पाँच, in dry dock the anchor cable is, बोल रहा है कि ड्राई डॉक में जाते हैं तो जो anchor केबल होता है, anchor केबल माने anchor चैन, उसको हम क्या करते हैं, इंटरचेंज द मिडिल, मिडिल वाले भाग को चेंज करते हैं, renewed the at one end, बोल रहा है कि पूरा anchor चेंज को चेंज कर देते हैं, चेंज एंड टू एंड करते हैं कि renew at the both end. देखो क्या करते हैं, जो ड्राई डॉक में हम लोग जाते हैं तो जो हम लोग का anchor चेन होता है ना, तो anchor चेन को ना क्या करते हैं, पूरा निकाल देते हैं, ठीक है, चैन लोकर से पूरा anchor चेन को निकाल देते हैं, और जिधर से anchor लगा होता है ना उधर से भी काट लेते हैं, और जो इधर से बीटर एंड लगा होता है उधर से भी काट लेते हैं, और बीटर एंड वाला पोर्शन को anchor में लगा देते हैं, और anchor वाला पोर्शन को क्या करते हैं, बीटर एंड में लगा देते हैं, लॉन्ग लास्टिंग के लिए। कि मान लो कि खाली वो चैनल लोकर में रही, ओकर कहीं यूजे ना हुई तो साला मोटा जाई, और उन्हें anchor चैन में रही तो वो साला दिन भर पानी में रही तो दुबरा जाई। तो इसलिए ड्राई डॉक में जाते हैं तो चेंज anchor टू एंड कर देते हैं, anchor वाला पोर्शन को चैन लोकर में लगा देते हैं और चैन वाला लोकर पोर्शन को anchor में लगा देते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा बाबू, चेंज एंड टू एंड, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग नंबर छः पर, chain stopper is use to. अब देखो जो बाबू चैन स्टॉपर होता है ना, चैन स्टॉपर का यूज होता है ना, चैन स्टॉपर या जो रोप स्टॉपर होता है ना, उसका यूज होता है ना कि जब हम रस्सी को टाइट करना होता है ना, जैसे मान लो कि हम लोग जेटी से बांध दिए हैं जहाज को, हम लोग सीप को क्या कर रहे हैं, तो सीप को बाबू हम लोग क्या किए हैं, तो पोर्ट से बांध दिए हैं, पोर्ट्स में बीट्स और बोलार्ड है उसे बांध दिए हैं, लेकिन वो रस्सी जब जहाज हिलती डोलती है तो रस्सी क्या हो जाता है, ढीला हो जाता है। तो वही जो चैन स्टॉपर रोप स्टॉपर होता है ना, उसको क्या करता है, तो होल्ड करके रखता है। Hold tight mooring rope when the being transferred, यही बाबू मैंने आपको बताया। अब देखो बाबू ये ड्राई डॉक में है, ठीक है, ड्राई डॉक में anchor रखा है। आइडेंटिफाई द नंबर फाइव, देखो बाबू ये नंबर फाइव क्या है, ये नंबर फाइव देखो ये anchor चैन है, दिखाई दे रहा है कितना anchor चैन है इधर, तो ये नंबर फाइव क्या है बाबू, anchor चैन है। Number eight, identify the number eight. Eight देखो बाबू क्या है, ये देखो ये ये एट दिखाई दे रहा है, देखो ये एट पर क्या हुआ है, तो रस्सी लपटा हुआ है। तो जो ये जो इक्विपमेंट है ना बाबू, इसको बोलते हैं मोरिंग ड्रम। मोरिंग ड्रम में सब क्या होता है, तो रस्सी लपेटा होता है। Number nine, when a vessel is at anchor, मान लो कि वेसल जो है वो anchor पर है, the bow stopper release the stress on the anchor break. Bow stopper क्या करता है ना, तो anchor ब्रेक को क्या करता है, तो स्ट्रेस, माने मान लो कि ब्रेक पर जो तनाव आता है ना, उस तनाव को क्या करता है, तो रिलीज करता है। <laughs> Number one zero, the scope of cable depend on the, the बोल रहा है कि कोई भी स्कोप जो होता है वो किस पर डिपेंड करता है, तो length of the anchor chain, anchor chain के लेंथ पर डिपेंड करता है।
नंबर फोर देखो बाबू, ये नंबर फोर क्या है, देखो ये तो Anchor चैन हो गया, ये आर्म हो गया, ये आपका सीवेल हो गया, सीवेल माने हुक ऊपर वाला, ये शैंक हो गया। तो देखो ये तो क्या हो गया बाबू, ये सीवेल हो गया, ठीक है, ये सीवेल हो गया, ठीक है बाबू। नंबर चार क्या हो जाएगा, सीवेल। नंबर छः देखो बाबू, नंबर छः ये आपको दिखाई दे रहा है, ये देखो देखो ये नंबर छः, इसको बोलते हैं पोर्ट विंडलास, ठीक है। विंडलास क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। विंडलास दो होता है, पोर्ट साइड में होता है और स्टारबोर्ड साइड में होता है। Number one three, a gant line act of the messenger line. देखो बोल रहा है कि गेंट लाइन किस में होता है, तो मैसेंजर लाइन में क्या होता है, मैसेंजर लाइन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, गेंट लाइन बोलते हैं, ठीक है। याद रख लेना मैसेंजर लाइन का दूसरा नाम गेंट लाइन है। Number one four, fenders are place into the jetty. बोल रहा है कि जेटी में जो फेंडर्स रखा होता है उसका क्या हो जाता है। अब लड़के बोलेंगे कि भाई फेंडर्स क्या है, रुको रुको मैं तुमको इमेज दिखाऊंगा। देखो ये जहाज हो गया, देखना मैंने अपने गांव में ही आप लोग या कहीं घूमने गए होगे तो जहाज़ देखना, जहाज़ के ओरिया ओरिया ना टायर लगाया जाता है, क्या लगाया जाता है, टायर। तो वो टायर को ही क्या बोलते हैं हम लोग, फेंडर बोलते हैं। अब क्या होगा कि जहाज़ जेटी से जाकर टकराएगा, अगर फेंडर नहीं रहेगा तो क्या होगा, जहाज़ का जो साइड वाला पोर्शन है वो बार बार जेटी से टकराएगा तो डैमेज होगा। और ये जब ट्यूर लगा दिया जाता है, यहाँ पर टायर लगा दिया जाता है मोटरसाइकिल का, गाड़ी का, तो जाकर टायर ही टकराता है तो जहाज़ बच जाती है, ठीक है। तो उसका यूज क्या है, तो prevent the damage the ship side, माने शिप साइड को ये डैमेज होने से क्या करता है, बचाता है। ये जो बाबू है ना Anchor का ना इमेज बनाया गया, ठीक है, तो इसको बाबू आपको याद करना पड़ेगा। ये जो पोर्शन दिखाई दे रहा है ना, इसको बोलते हैं डेविल क्लो, ठीक है, डेविल क्लो। एमिनेशन मेरे पास है लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कैसे, ठीक है, आप कमेंट कीजिएगा मैं एमिनेशन दिखाऊंगा। इसको बोलते हैं डेविल क्लो, इसको बोलते हैं बाबू डेविल क्लो, ठीक है। अब देखो बाबू नंबर तीन, नंबर थ्री जो है ना ये वार्पिंग ड्रम है, ठीक है। एक मोरिंग ड्रम सबसे ऊपर वाला होता है, ये मोरिंग ड्रम हो जाता है, ये वार्पिंग ड्रम हो जाता है, ठीक है। अब आते हैं नंबर सत्रह पर, when the tug is pulling the ship the ship crew should be. बोल रहा है कि मान लीजिए एक टग बोर्ड है, वो शिप को पुल कर रही है, यानी शिप को ढकेल रही है। मान लीजिए एक बड़ा जहाज है तो बड़ा जहाज जो होती है ना, बड़ा जहाज को ढकेलने के लिए छोटी छोटी टग बोर्ड होती है, ये ढकेल के क्या करती है, लेके जाती है। तो when the tug is pulling the ship the ship crew should be keep well clear at the tug boat rope. बोल रहा है कि अगर जहाज को ढकेल के टग बोर्ड ले जा रहा है तो क्या करना होगा, तो जितने भी क्रू हैं वो टग बोर्ड के रोप से दूर रहेंगे, क्योंकि अगर जहाँ रोप टूटा तो पूरा आदमी का सत्यानाश कर देगा, यानी आदमी ऑन द स्पॉट डेड हो जाएगा। रोप इतना तेज़ी से आता है ना कि पूरा तुम्हारा बॉडी का दो टुकड़ा कर देगा। नंबर छः बाबू बोले थे सबसे ऊपर, लेकिन सबसे नीचे हम लोग क्या पहनते हैं, मुकुट पहनते हैं, तो बाबू ये क्या हो जाएगा, क्राउन हो जाएगा।
अब देखो बाबू नंबर तीन पूछ रहा है, तो देखो बाबू नंबर तीन क्या है, ये बाबू शीवेल है ना बाबू, सीवेल, सॉरी शीवेल यानी शैंक, तो ये बाबू क्या हो गया, शैंक नहीं सेकेल हो गया। नंबर बीस हम लोग देख लेते हैं। When the anchoring the order let go means, अब देखो ये एक नॉटिकल टर्म है, लेट गो मतलब क्या होता है कि Anchor को छोड़ दो, यानी Anchor को रिलीज कर दो ताकि वो पानी में चला जाए और जहाज को होल्ड करे। तो allow the anchor to run out the reeling the windlass brake, माने विंडलास ब्रेक को छोड़ दो ताकि Anchor पानी में चला जाए। इसका मतलब यही होता है, नॉटिकल टर्म होता है। Number two one, when lowering the tug rope to the tug the crew must be, वही मैं बोला हूँ lower the rope in control manner, आपको मैनर में ही रहना है। Number two two, the term commons wing anchor means to the have to anchor up to the seaward, ये नॉटिकल टर्म है बाबू, ये आपको याद करना पड़ेगा। Number two three, windlass brake line is attach to brake handle. जो विंडलास जो होता है ना बाबू, विंडलास, विंडलास क्या होता है, तो windlass is machine, it is use for lowering और hoisting anchor and anchor chain. Windlass machine है जो क्या करता है, Anchor और Anchor चैन को नीचे ले जाता है और ऊपर लाता है। तो क्या करता है, मान लीजिए एक ब्रेक बैंड की तरह काम करता है। अब देखो बाबू बाउ स्टॉपर देख लेते हैं। Bow stopper is use to prevent the anchor chain from the railing out. देख लो मान लो कि ये यहाँ पर विंडलास है और विंडलास में Anchor चैन के ऊपर इस तरह एक लगा दिया जाता है, ठीक है, माने वो कवर करके रखेगा कि मान लो कि ये Anchor स्लिप ना हो, तो उसी को क्या बोलते हैं बाबू, बाउ स्टॉपर बोलते हैं। Number two five, when the berthing a gant line use to send the mooring wire ashore. बोल रहा है कि जब हम लोग बर्थिंग करते हैं तो गेंट लाइन का यूज़ क्या, क्यों, किस लिए किया जाता है, तो मैसेंजर लाइन का यूज किया जाता है। जेटी में मैसेंजर लाइन को फेंक देते हैं और उधर से वो क्या करता है, तो वो, वो लेकर बड़ा बड़ा रोप इसे बहान देता है और हम लोग इसे जहाज से अपना क्या कर देते हैं, बहान लेते हैं। नंबर दो बाबू ये लंबा वाला सेंक है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। All the modern ship have stockless anchor. मैंने बोला था ना बाबू, एक केजेट Anchor होता है, एक स्टॉक Anchor होता है, एक स्टॉकलेस Anchor होता है, लेकिन जितने भी आजकल यूज किए जाते हैं वो क्या यूज हो रहा है बाबू, स्टॉकलेस Anchor यूज हो रहा है। अब सब कोई बोलेगा कि अच्छा चलिए हमने मान लिया कि स्टॉकलेस आखिर काहे वो यूज हो रहा है, तो देखो बाबू इसकी जो होल्डिंग कैपेसिटी होता है ना वो सभी Anchor से ज़्यादा होता है। और दूसरी बात ना कि इसमें स्टॉक नहीं होता है। जैसे मान लो कि ये स्टॉकलेस Anchor है, तो पहले के ज़माना में ऐसा ही Anchor होता था ना, तो ये क्या होता था, ये बाबू स्टॉक है ना, ये मान लो कि जहाज़ उठ गया तो ये बार बार जहाज़ से टकराता था, जहाज़ के शिप साइड से टकराता था और टकरा कर उसको नष्ट करता था, तो इसीलिए इसको हटा दिया गया।
नंबर फाइव बाबू देखो ये क्लच है, ये जो दिखाई दे रहा है ना इसको बोलते हैं क्लच। नंबर फोर देखो बाबू, नंबर फोर ये है ना, ये ब्रेक है, ठीक है, ब्रेक्स। चलो अब इसको भी हम समझाते हैं पहले, चलो इसको हम देख लेते हैं। देखो बाबू ये पहले समझ लो क्या, ये देखो ये जहाज है और जहाज को बांधने के लिए ना छः साइड से रोप निकलता है। बताओ कि जहाज कितना ऐसी है कि छः छः जगह से उसको बांधा जाता है, तो हर एक जगह का एक अलग अलग नाम है। तो इस तरह मैं बताऊंगा तो समझ में नहीं आएगा। चलो मैं आपको क्या करता हूँ, तो एक इमेज में आपको दिखाता हूँ कि किसको क्या बोलते हैं और वो कौन कैसे यूज करना है। देखो पहले समझो, ये जहाज का आगे वाला भाग हो गया, ये जहाज का पीछे वाला भाग हो गया। तो देखो ध्यान से समझो, छः जगह से बांधा जाता है और छः जगहों का नाम तुमको याद रखना है बाबू, एमसीक्यू में पूछेगा। सबसे आगे वाले को बाहर को बोलते हैं हेडलाइन, उसके बाद बोलते हैं ब्रेस्ट लाइन, उसके बाद बोलते हैं, देखो बाबू इसमें सिर्फ ब्रेस्ट दिया है लेकिन यहाँ पर होगा फॉरवर्ड ब्रेस्ट लाइन, फॉरवर्ड अपने से लगा लेना, फिर फॉरवर्ड स्प्रिंग लाइन। देखो हेडलाइन फॉरवर्ड माने आगे होता है, forward breast line, forward spring line, साथ ही साथ बोलो याद हो जाएगा। Headline, forward breast line, forward spring line, headline, forward breast line, forward spring line. उसके बाद देखो बाबू एकदम पीछे से आ जाओ, पीछे को बोलते हैं स्टर्न, ठीक है, स्टर्न लाइन, और इसको बोलते हैं aft breast line, aft spring line, इसको बोलते हैं बाबू आफ्ट, क्या बोलते हैं बाबू आफ्ट, इसको क्या बोलते हैं बाबू फॉरवर्ड। चलो फिर से याद करो, headline, forward breast line, forward spring line, उसके बाद stern line, aft breast line, aft spring line, याद रख लेना। देखो सबसे आगे वाला हेडलाइन होता है, उसके उससे पीछे वाला फॉरवर्ड ब्रेस्ट लाइन होता है, उससे पीछे वाला फॉरवर्ड स्प्रिंग लाइन होता है। उसके बाद तुम्हारा आता है aft spring line, aft breast line और स्टर्न लाइन, ठीक है। तो चलो ये इमेज आप लोगों को समझ में आ गया बाबू। अब हम लोग अपना क्वेश्चन पर चलते हैं, ठीक है। अब यही इसी में आपका क्वेश्चन पूछेगा कि कौन क्या है बताओ। तो चलो सीक्वेंस में याद रख लेना, नंबर तीन पूछा है तो ध्यान से पहले देखो कि नंबर तीन कौन है और नंबर तीन कहाँ से आ रहा है, पहले ये ध्यान में रखना होगा, ठीक है। चलो देखो, देखो नंबर तीन, देखो नंबर तीन, नंबर तीन, नंबर तीन देखो, नंबर तीन ध्यान से देखो, ये देखो ये नंबर तीन पूछा है, नंबर तीन, ये नंबर तीन। तो देखो ये नंबर तीन देखो, पहल का हो गया हेडलाइन, उसके बाद तुम्हारा दूसरा का होता है फॉरवर्ड ब्रेक लाइन, उसके बाद नंबर तीन क्या होता है फॉरवर्ड स्प्रिंग लाइन, ठीक है। तो देखो फॉरवर्ड बैक स्प्रिंग लाइन, फिर से यहीं पर मैं कर देता हूँ, हेडलाइन फॉरवर्ड क्या है ये, फॉरवर्ड बैक लाइन है, forward back line, forward spring line. ये देखो aft spring line, aft break line, aft back line और ये है स्टर्न लाइन। तो चलो इसी तरह का क्वेश्चन पूछेगा आपको, फटाफट बताना है। Number three one, when the passing tow line to the tug from the mooring deck. बोल रहा है कि जो टो लाइन, टो लाइन का अर्थ होता है खींच के ले जाना। जैसे मान लो बाबू हम लोग देखते हैं कि एक गाड़ी है, ठीक है, एक गाड़ी खराब हो जाती है तो दूसरा का गाड़ी आ जाता है, और दूसरा का गाड़ी क्या करता है, वो रसरी लगा देता है, रसरी लगा कर बोलता है कि खींच के लेके चलो, तो उसी को खींचने को ही जहाज में क्या बोलते हैं, टो लाइन बोलते हैं। जो लाइन से खींचा जाता है उस लाइन को क्या बोलते हैं, टो लाइन, और खींचना को बोलते हैं टोइंग। देखते हो नहीं वो बड़ा बड़ा शहर में जब आर टी ओ वाले क्या करते हैं कि गाड़ी को पकड़ लेते हैं तो उसको टो करके ले जाते हैं, बोलते हैं ना कि गाड़ी टो हो गई। तो मोरिंग डेक में क्या करना चाहिए, take the half turn beads and pass one the eye to the tug. यानी क्या बोल रहा है कि हाफ टर्न मार देना चाहिए और उसके बाद टग में फेंक देना चाहिए। बोलार्ड इज ए, देखो a making fast mooring rope wire. जो बोलार्ड होता है, बोलार्ड में अब लड़के पूछेंगे कि भाई बोलार्ड क्या होता है, तो देखो मैं तुम लोगों को बोलार्ड का इमेज दिखा देता हूँ। जब बोलार्ड का तुम लोग बाबू इमेज देख लोगे तो समझ में आ जाएगा। देखो जो बोलार्ड होता है और बीट्स होता है उसमें देखो दिक्कत क्या होता है। जो बीट्स होता है ना वो दो होता है और बोलार्ड्स जो होता है वो एक होता है, ठीक है। बोलार्ड्स देखो ये देखो ये बाबू जहाज को जिसमें बांधा जाता है ना वही बोलार्ड, बोलार्ड्स। ये देखो बाबू ये बीट्स है, अगर यही अगर सिंगल हो जाएगा ना तो इसको बोलार्ड्स बोलते हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया बोलार्ड्स क्या है और बीट क्या है, ठीक है। तो चलिए बाबू अब हम लोग अपना क्वेश्चन कर लेते हैं। तो ये बांधने के काम में आता है। चलो नंबर सिक्स फटाफट देखते हैं कौन बताता है। नंबर सिक्स यानी यही पीछे है तो कौन हो जाएगा बाबू, स्टर्न लाइन हो जाएगा, ठीक है। स्टर्न रोप या स्टर्न लाइन, रोप बोलो और लाइन बोलो एक है। अब बताओ बाबू ये क्या है, तो देखो ये आर्म है। Number thirty five, a merchant ship anchor is the anchorage waiting area where the berth is not vacant. बोल रहा है कि anchor शिप में एंकरेज एरिया पर रहने का मतलब हुआ कि अभी ना आपको बर्थिंग नहीं मिलेगी, अभी ना आप वेट कीजिए। Number thirty six, a vessel can drag anchor from the sea is, बोल रहा है कि ड्रैग माने ड्रैग माने अप माने लचकेगा, तो उसमें क्या होगा, rough with a strong tide, calm with a strong tide, rough with not tide, ये सब होगा, ठीक है। सब साइज में anchor क्या होगा करेगा। नब सबसे ऊपर वाला बाबू क्या है, इसको क्या बताया थे आपको, सीवेल बताए थे, सीवेल, सीवेल का ये या शेकल का ये, ठीक है।
चलिए अब ऊपर चलते हैं। नौ नंबर आपको बताना है, इसमें नौ नंबर क्या है, तो देखो बाबू नौ नंबर रोप है ना आपको, ये रोप है सब नौ नंबर तक क्या है, मोरिंग रोप, ठीक है बाबू, मोरिंग रोप। अब आ जाते हैं थर्टी नाइन पर। Forward spring is use into the mooring system to prevent the vessel from moving ahead. बोल रहा है कि फॉरवर्ड स्प्रिंग लाइन का यूज क्यों हो जाता है, तो ये इसलिए होता है कि जहाज को वो आगे बढ़ने नहीं देता है। Bell on the forecastle is use to, बोल रहा है कि जो फोरकेसल डेक में माने जहाज के सबसे आगे एक बेल बनाया जाता है, किस लिए बनाया जाता है, indicate the number of anchor shackle paid out. वो क्या होता है, वहाँ पर एक कैडेट होता है या बोसन खड़ा होता है, और जब Anchor रिलीज किया जाता है ना तो ब्रिज से तो Anchor दिखाई नहीं देगा कि कितना पानी में गया, तो जैसे ही एक Anchor शैकल ऊपर आता है तो एक बार टन से बेल मारता है, तो समझ में आ जाता है वहाँ पर जो ड्यूटी ऑफिसर होता है ब्रिज में कि कितना बाकी और कितना गया, तो वो पेड आउट माने बताने के लिए कि कितना गया कितना गया। देखो बाबू एक नंबर पूछा है तो एक नंबर कौन सा बाबू होगा, तो हेडलाइन होगा, या हेडलाइन बोलो या हेड रोप बोलो, ठीक है। अब आ जाते हैं फोर्टी टू पर। The anchor ball is hoisted when the vessel is during the anchorage. बोल रहा है कि Anchor जो बॉल होता है, Anchor बॉल होता है, वो नेविगेशन में हम आपको पढ़ाएंगे। तो Anchor बॉल किस लिए होस्ट किया जाता है, किस लिए लगाया जाता है, वो दिखाता है कि ये वेसल क्या है, तो Anchor में है, ठीक है। नंबर दो, देखो बाबू अगर दो गो रहेगा तो इसको बीट्स बोलते हैं, और लेकिन अगर एक गो रहेगा तो इसको क्या बोलते हैं, बोलार्ड्स बोलते हैं। तो देखो बाबू ये दो गो है कि एक गो है, तो देखो बाबू ये अकेला सिंगल बताया है तो ये क्या हो जाएगा, बोलार्ड्स हो जाएगा। याद रख लेना बोलार्ड्स बीट्स में बहुत डिफरेंट है, एमसीक्यू इसीलिए गलत होता है। Number four four, the anchor wash valve provide wash the water from the anchor and chain. बोल रहा है कि जो Anchor वॉल्व होता है, Anchor वाश वॉल्व होता है, वो किस लिए होता है, तो जो वाल्व होता है वो किस लिए होता है, तो Anchor और Anchor चैन को वाश करने के लिए, यानी धोने के लिए, क्योंकि मिट्टी में Anchor गया है तो मिट्टी लेकर आएगा, अगर उसी तरह उसको छोड़ देंगे तो वो पूरा रस्ट हो जाएगा, तो इसलिए उसको धो दिया जाता है। नंबर तीन बाबू ये लंबा वाला क्या कहलाएगा, तो शैंक कहलाएगा। देखो anchor shank. Number forty six, the term anchor aweigh means anchor is sight. देखो the terms anchor aweigh means, इसका मतलब होता है कि Anchor दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो Anchor is site, ये नॉटिकल टर्म है, ठीक है। नॉटिकल टर्म का मतलब होता है जैसे बोलेगा जहाज पर आप जाओगे ना तो बोलेगा पोर्ट साइड, तो आप समझ जाना कि पोर्ट माने होता है लेफ्ट, बोलेगा स्टार बोर्ड साइड से जाओ तो स्टार बोर्ड साइड माने समझ लेना कि राइट बोल रहा है, ठीक है, ये नॉटिकल टर्म होता है।
Number forty seven, the heaving line is use the berthing for the send mooring rope. जो हेविंग लाइन होता है ना, हेविंग लाइन आपको वहाँ पर फेंकना सिखाया जाएगा, एक गोला की तरह होता है, उसमें लाइन लगा होता है, तो उसको धमाक से जहाज पर से जेटी में यानी पोर्ट में फेंका जाता है, और जो पोर्ट वाले होते हैं उसको पकड़ लेते हैं और इधर से हम लोग उसमें मोरिंग और जो रोप होता है उसको लगा के भेज देते हैं और वो आराम से उधर खींच के पकड़ लेता है, ठीक है। नंबर एक पूछा है तो देखो नंबर एक जो होता है वो हाउस पाइप होता है, ठीक है। हाउस पाइप, हाउस पाइप का मतलब क्या होता है जानते हो? देखो ये Anchor है, दिखाई दे रहा है, और देखो याद रख लेना, अभी ये भी आ गया तो मैं बता देता हूँ। होज पाइप से क्या होता है तो Anchor समुद्र में जाता है, पानी में जाता है और पानी से शिप साइड में आता है। और इधर जो देखो ये जो दिखाई दे रहा है ना, ये, ये Anchor है, इधर लास्ट में Anchor लॉकर होता है, ठीक है, चैन लॉकर होता है, Anchor लॉकर नहीं चैन लॉकर। तो इस वाले पाइप को बोलते हैं स्पर्लिंग पाइप। तो स्पर्लिंग पाइप से जो Anchor चैन है ना वो चैन लॉकर में जाता है, और जो होस पाइप होता है ना उधर से Anchor जो है वो सी साइड में जाता है, ठीक है। तो याद रखना स्पर्लिंग पाइप भी बहुत दफ़ा पूछता है। अब देखो number forty nine, communication between the bridge and the mooring station conduct by the walkie talkie. Walkie talkie लेके हम लोग क्या करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। बिना वॉकी टॉकी के कैसे कम्युनिकेशन करेंगे। Five zero in the mooring term make fast. Make fast का मतलब क्या होता है, make fast the hawser on the bitters. Bitters से क्या करो तो हाउजर, हाउजर माने भी क्या होता है तो रोप ही होता है, उसका दूसरा नाम है। तो हाउजर को क्या करो, बीट से फटाफट बांध दो। अब देखो बोला aft back spring is use to keep the vessel from moving stern. जो देखो वो फॉरवर्ड स्प्रिंग लाइन था उसको आगे जाने से रोकता था जहाज को, तो जो बैक स्प्रिंग लाइन है वो क्या करेगा तो जहाज को स्टर्न यानी पीछे, पीछे जाने से क्या करेगा, रोकेगा। अब देखो बाबू नंबर चार पूछ रहा है, देखो नंबर चार, नंबर चार ये देखो बाबू ये तुम्हारा विंडलास है और विंडलास में ये तुम्हारा Anchor चैन है, ठीक है। नंबर चार में Anchor चैन है। और फिर देखो बाबू ये मैं पढ़ा दिया तो तुम लोगों को कितना आसान हुआ। पीछे वाले को बोलते हैं स्टर्न लाइन और उसके बाद इसको क्या बोलेंगे, आफ्ट ब्रेक लाइन, ठीक है। तो आफ्ट ब्रेस्ट लाइन, ठीक है, आफ्ट ब्रेस्ट लाइन या breast rope. Number seven, number seven देखो बाबू ये दो गो रहता है तो बीट्स बोलते हैं, लेकिन ये देखो ये जो है ना ये बीट्स इसको मत समझ लेना, ये इस तरह होता है। देखो मैं बताता हूँ, ये इस तरह होता है, ये यहाँ से नाचते भी रहता है, ये इधर क्या होता है नाचते रहता है। तो जो नाचता है ना इसको बोलते हैं ओल्ड मैन या डेड मैन, ठीक है, याद रख लेना, इसको बोलते हैं ओल्ड मैन।
Number five five, the cemented spurling pipe prevent to water from entering the chain locker. देखो मैं तुमको बताता हूँ क्या होता है। ये चैन हो गया, ठीक है, ये चैन लॉकर हो गया, ठीक है, और यहाँ पर जो पाइप से चैन, चैन लॉकर में जाता है ना, वो पूरा यहाँ पर ना पूरा एकदम टाइट रहता है, माने इसमें कुछ भी नहीं ढुकने देगा। तो ये सीमेंट से पूरा सीमेंट के एक परत से इसको लगा दिया जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें पानी का एक भी बूंद अंदर नहीं जाना चाहिए। अगर पानी का एक बूंद भी अंदर चला गया ना तो चैन क्या हो जाएगा, anchor चैन खराब हो जाएगा। तो वो क्या करता है, वाटर को उसमें जाने से रोकता है। नंबर टेन, ये देखो ये नंबर टेन दिखाई दे रहा है, इसको बोलते हैं बुलवर्क, ठीक है। यहीं पर हम लोग खड़ा होकर एकदम नज़ारा देखते थे, माने रेलिंग, जहाज के जैसे घर का रेलिंग होता है तो हम लोग बालकनी बोलते हैं ना, चलो बालकनी में तो नहीं घूम के आओ जाओ, तो जहाज का जो रेलिंग होता है ना उसी को बोलते हैं bulwark. Number five seven, the last link in the anchor chain is, देखो मैं बोला था ना कि लास्ट लिंक बोलेगा तो बीटर एंड और फर्स्ट वाला लिंक बोलेगा तो डी लिंक, याद रख लेना, ठीक है। ये बहुत दफा पूछता है, ये तो बीटर एंड पूछेगा ही पूछेगा, लिख के ले लो। नंबर वन क्या है बाबू, आइडेंटिफाई द नंबर वन पार्ट. देखो नंबर वन पार्ट ये क्या है बाबू, पाम, ये क्या है बाबू, पाम, टिपिंग पाम। चलो आ जाते हैं फाइव नाइन पर। Breast rope is use to mooring system prevent the vessel from moving away from the jetty. ये जटी से भागने में हम लोग क्या करता है, रोकने में मदद करता है। नंबर सिक्स, देखो बाबू बोले थे ना ये हॉर्स पाइप है और ये जो anchor चैन इधर अंदर जा रहा है तो इस पाइप को क्या बोलते हैं बाबू, स्पर्लिंग पाइप। देखो स्पर्लिंग पाइप, मैं सब बाबू आप लोगों को पढ़ा दूंगा, बस साथ बने रहो आप लोग। Number six nine, in the berth rat guard are place in the shipping from the mooring. देखो रेट, रेट के नाम से मतलब क्या होता है, चूहा। तो रैट गार्ड लगाया जाता है कहाँ, जैसे मान लो कि हम जहाज को जेटी से बांध दिए और बांध देंगे तो यहाँ जेटी है और ये क्या हो गया बाबू, तो ये सीप हो गया, ठीक है, ये सीप हो गया और ये जेटी हो गया। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, तो एक रेट गार्ड लगा देते हैं। तो रेट गार्ड लगा देते हैं कि जैसे मान लो कि जेटी पर चूहा होगा तो सब चूहा ही रसरिया पर से आएगा, लेकिन रेट गार्ड से टकरा कर फिर क्या हो जाएगा, वापस आ जाएगा। क्योंकि सबसे ज़्यादा बीमारी चूहा से ही फैलती है, क्योंकि चूहा अगर बाहर का चूहा हमारे जहाज़ पर पहुंच जाएगा ना तो पूरा बीमार बीमार कर देगा। तो इन्फेक्शन से बचाने के लिए चूहा को prevent the rat from entering and leaving the ship. Rat guard कैसा होता है, रुको बाबू हम आपको दिखा देते हैं, घबराओ मत, हम आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर कर देंगे। रैट गार्ड शिप, देखो बाबू दिखाई दे रहा है, देखो रेड गार्ड ऐसा लगा दिया जाता है। देखो ये जहाज है, दिखाई दे रहा है बाबू, ये सब जहाज है। देखो जहाज है, देखो जहाज है, जहाज पर ये सब रेड गार्ड लगाया है। देखो रेड गार्ड लगाया है कि चूहा जाएगा और चूहा जाकर देखो ये रेड गार्ड लगा दिया गया है। इधर जेटी है, इधर से चूहा आएगा रसरी से पकड़कर फिर टकरा कर क्या हो जाएगा, वापस चला जाएगा। तो इसलिए बाबू रेड गार्ड लगाया जाता है, ठीक है। अब आ जाते हैं बाबू सिक्स टू पर। An anchor is use for the ship. Anchor का यूज क्या होता है, तो make the ship fast. Fast यहाँ पर देखो शिप फास्ट का मतलब होता है जहाज को बांध कर रखना। ये मत समझना है शिप फास्ट माने शिप को फास्ट दौड़ाओ, नहीं, शिप फास्ट का मतलब होता है जहाज को बांध कर रखना। किससे, सी बेड से। सी बेड का मतलब होता है, अ, समुद्र की मिट्टी से। Anchor ball is hosted, पहले ही मैंने बताया था कि बाबू ये देखो ये जहाज हो गया और जहाज में Anchor कहाँ होता है, तो आगे होता है। तो ये पूछ रहा है कि जो Anchor बॉल होता है वो कहाँ होस्टेड किया जाता है, तो कहाँ होता है, तो फोक्सल डेक पर होता है। देखो फोर केसल डेक यानी फोक्सल डेक बोलते हैं उसको। Anchor is lead ship side through. देखो मैंने आपको क्या बोला था कि Anchor को अगर शिप साइड में भेजोगे तो वो हॉर्स पाइप से जाएगा, और, और अगर उसको चैन लोकर में भेजोगे तो वो स्पॉर्लिंग पाइप से जाएगा। तो ये हॉर्स पाइप इसका आंसर हो गया। आइडेंटिफाई द नंबर टू। देखो बाबू सबसे आगे वाला हेडलाइन, उसके बाद फॉरवर्ड क्या होता है, फॉरवर्ड ब्रेक लाइन। देखो फॉरवर्ड ब्रेस्ट लाइन क्या हो गया बाबू, फॉरवर्ड ब्रेस्ट लाइन। देखो फिर से मैं रिवीजन करवा देता हूँ, इसको बोलते हैं हेडलाइन या हेड रोप, उसके बाद फॉरवर्ड ब्रेस्ट लाइन या फॉरवर्ड ब्रेस्ट लाइन को रोप भी बोल सकते हैं, उसके बाद फॉरवर्ड स्प्रिंग लाइन, उसके बाद बोलते हैं aft spring line, aft breast line और स्टर्न लाइन। तो नंबर चार क्या होगा बाबू, आफ्ट स्प्रिंग लाइन, ठीक है। तो देखो आफ्ट स्प्रिंग लाइन, ठीक है। Number six seven, before proceeding out to the sea on the long voyage anchor are secure to the turnbuckle and wire lashing. बोल रहा है कि मान लो कि तुम्हारा सेलिंग शुरू हो गया और मान लो कि तुम्हारा जहाज़ सेलिंग पर निकलने वाला है और सेलिंग पर लॉन्ग दिन यानी कम से कम बीस दिन के लिए जहाज़ सेलिंग पर ही रहेगा, तो हम लोग क्या करते हैं, टर्न बकल से और वायर से जहाज़ का जो Anchor होता है उसको लेसिंग कर देते हैं। लेसिंग का मतलब हुआ ना कि उसको एकदम बहुत तरीका से बहान देना वायर से, तो बहान देंगे ना तो वो टस से मस नहीं होगा। नंबर सिक्स एट, द फॉक्सल यानी इसको forecastle of the ship is the forward part. देखो फॉक्सल डेक क्या होता है, तो देखो जो सबसे आगे वाला भाग होता है ना उसको बोलते हैं फॉक्सल डेक, सबसे पीछे वाला भाग को बोलते हैं पुप डेक।
अब देखो ध्यान से, length of the each shackle is the anchor, anchor cable is, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रख लेना कि जो anchor चैन का जो एक केबल का जो लेंथ होता है वो 27.5 मीटर होता है, ठीक है, 27.5 मीटर होता है और 90 फीट होता है, याद रख लेना, ठीक है, 90 फीट ये 27.5 मीटर, ठीक है। नंबर 5 देख लेते हैं दोस्तों, किधर है नंबर 5। ये देखो ये जिप्सी है, ठीक है, जिप्सी, ये anchor चैन है। अब लास्ट हम लोग देख लेते हैं नंबर 3। नंबर 3 किधर है बाबू? हाँ ये देखो, ये दिखाई दी है नंबर 3। ये नंबर 3 बाबू क्या है? बाउ स्टॉपर है। ध्यान से देख लो, ये फियर लीड था, ये बाउ स्टॉपर था, ये anchor चैन था, ये जिप्सी था, ये वार्पिंग ड्रम था, ये mooring विंडलास था, और ये आपका ओल्ड मैन था, ये आपका बीट्स था, और ये आपका बोलार्ड्स था, ठीक है। नंबर 72 फेंडर्स, फेंडर्स वही बताए ट्यूर, fenders are place in the ship side from the क्या होगा, ship side from the contact damage, और डैमेज होने से क्या करेगा, बचाएगा। तो चलो बाबू नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग कार्गो वर्क के बारे में क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो बाबू इतना मैंने आपको समझा दिया, कहीं मिस्टेक हुआ हो तो प्लीज़ कमेंट करना, समझ में नहीं आया हो तो। और मेरा जो दूसरा चैनल है बाबू उसका नाम है Ansari Gs Academy, ठीक है, Ansari Gs Academy, तो उसको भी जाकर आप लोग सब्सक्राइब कर लो, वहाँ पर भी आपको अच्छा अच्छा कंटेंट मिलते रहेगा। तो thank you so much for watching this video, thank you.